Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, मैं आपके लिए आपके हिंदी के very very most important questions लेके आ चुका हूँ। जितने क्वेश्चन दोस्तों अभी तक दोस्तों बोर्ड ने पूछे हैं आपसे क्लास ट्वेल्थ में हिंदी के क्वेश्चन, उन सभी क्वेश्चंस को मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ। और दोस्तों, इसके अलावा एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है, तो इन क्वेश्चनों को ज़रूर पढ़ के जाएं। इन सभी क्वेश्चनों को मैं आपके लिए बता देता हूँ, इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। और दोस्तों, मैं आपके लिए आशा करता हूँ कि इन्हीं में से आपके सभी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलें और आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो बहुत ही अच्छा जाए। सभी दोस्तों 95 प्लस परसेंट मार्क्स इसमें अचीव करें। तो चलिए दोस्तों, सभी क्वेश्चनों को मैं आपके लिए बता देता हूं। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए, पहला क्वेश्चन है, काले मेघा पानी दे में इस निबंध के आधार पर आपको बताना है कि त्याग और दान का क्या महत्व है। और इसके अलावा जो दूसरा क्वेश्चन है, उसने क्षत्रिय का, का क्या काम, तो इसमें जो राजा साहब है उसने ये शब्द क्यों कहे हैं और किसके लिए कहे हैं, पहलवान की ढोलक पाठ के आधार पर आपको बताना है। नेक्स्ट है दोस्तों, साफिया के भाई ने नमक की पुड़िया ले जाने से क्यों मना कर दिया था। इसके बाद है, शिरीष के फूल नामक निबंध हमें क्या शिक्षा मिलती है, शिरीष के फूल नामक निबंध से हमें क्या शिक्षा मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिल्वर वेडिंग पाठ के आधार पर आधुनिक एवं पाश्चात्य संस्कृति के अंधाधुंध बदलते मानवीय मूल्यों पर आधारित है। तो ये सिल्वर वेडिंग जो पाठ है वो इस इन कथनों पर आधारित है, तो इस इन कथनों को हमें स्पष्ट करना है। इसके अलावा दोस्तों, लेखक आनंद यादव संघर्ष के संघर्ष करके जीवन को उत्कृष्ट बनाता है, आप इससे कहाँ तक सहमत हैं, जूझ पाठ से आपको बताना है। इसके अलावा दोस्तों, अतीत में दबे पांव पाठ के आधार पर सिंधु सभ्यता के नगर नियोजन का भी वर्णन आपको करना है। सभी क्वेश्चन दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। अगर ये क्वेश्चन आपने पढ़ लिए तो दोस्तों आप अगर इनसे हटके भी हल्का सा क्वेश्चन आएगा तो आप दोस्तों 99% चांस है कि आप उस उन, उनको बना देंगे। नेक्स्ट है इसमें एन फ्रैंक ने अपनी डायरी गुड़िया किट्टी को संबोधित करके क्यों लिखी। इसके बाद है मोहनजोदड़ो की खुदाई प्राप्त खुदाई में प्राप्त अन्य स्थलों एवं वस्तुओं का सामान्य परिचय दीजिए। लेखक आनंद यादव ने पाठशाला में पाठशाला में नाम लिखवाने के लिए क्या-क्या उपाय किए थे। इसके बाद दोस्तों, डायरी के पन्ने के आधार पर औरतों की शिक्षा और उनके मानवाधिकारों को अपने शब्दों में अप-, अपने विचारों को बताना है। और नई पीढ़ी और नवीन जीवन मूल्य, पुरानी पीढ़ी और प्राचीन जीवन मूल्य, इन दोनों के मध्य सदैव टकराहट चलती रहती है। तो सिल्वर वेडिंग पार्ट के आधार पर आपको ये चीज़ बतानी है।
इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे देखिए, सीरीज के फूल माध्यम, सीरीज के फूल के माध्यम से लेखक ने संघर्ष, शीतलता एवं जिजीविषा को जो व्यंजना व्यंजना की है उसे स्पष्ट कीजिए। नमक कहानी की मूल संवेदना क्या है? तो नमक कहानी की जो मूल संवेदना है वो आपको बतानी है। यह भी सच है कि यथा प्रथा, यथा प्रजा तथा राजा, इस कथन का आशय क्या है? तो ये भी आपको स्पष्ट करना है। जाति प्रथा से समाज को क्या आर्थिक हानियाँ होती हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, सिल्वर वेडिंग कहानी के माध्यम से कहानीकार ने क्या संदेश व्यंजित किया है? और दोस्तों जूझ आत्मकथ्य की अंश मूल संवेदना स्पष्ट कीजिए। पुरातत्व वेदनाओं ने किस भवन को देखकर उसे कॉलेज ऑफ प्रीस्ट माना है? तो दोस्तों इन सभी क्वेश्चनों को नोट जरूर करें या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं दोस्तों, क्योंकि इन इन क्वेश्चनों से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। इसके अलावा देखिए, प्रकृति ही ऐसा वरदान है, प्रकृति ही तो ऐसा वरदान है जिसका कोई सानी नहीं है। तो एन फ्रैंक की डायरी के जो पन्ने हैं उसमें दोस्तों अध्याय के आधार पर आपको समझाना है। पुरातत्ववेत्ताओं ने सिंधु घाटी सभ्यता को तर सभ्यता भी कहा है, तो ऐसा क्यों कहा है ये आपको स्पष्ट करना है। लेखक आनंद यादव के छात्र जीवन की क्या-क्या शिक्षा मिलती है, छात्र जीवन से आपको क्या-क्या शिक्षा मिलती है। इसके अलावा दोस्तों यशोधर बाबू अपने बच्चों से क्या अपेक्षा रखते थे, सिल्वर वेडिंग पाठ के आधार पर आपको बताना है। और कोई बार, कई बार कोई रहस्यमयी दोस्तों, कई बार कोई रहस्यमयी ताकत हमें हम दोनों के पीछे की तरफ खींचती है। तो एन फ्रैंक ने, एन फ्रैंक ने इस कथन से किस प्रसंग का उल्लेख उल्लेख किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भक्तिन ने महादेवी वर्मा को आधुनिक देहाती बना दिया किंतु स्वयं शहर की हवा से दूर रही, इस वाक्य की सत्यता की सिद्ध कीजिए। और बाजार दर्शन निबंध के आधार पर बाजार के जादू को स्पष्ट करते हुए उससे बचने के उपाय भी बताइए। नेक्स्ट है, हाय वह अवधूत आज कहाँ, सीरीज के फूल निबंध के आधार पर इस कथन का दोस्तों आपको मतलब बताना है और मतलब इस जो ये कथन है वो किसके लिए और क्यों कहा गया है। आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा हानिकारक होती है, क्या आप इसके इस दृष्टिकोण से सहमत हैं? अपने विचार दीजिए। सिल्वर वेडिंग कहानी का कथानक आधुनिक आधुनिक पाश्चात्य संस्कृति के अंधाधुंध बदलते मानवीय मूल्यों पर आधारित है। इस कष्ट इस कथन का सोदाहरण विवेचना कीजिए।
नेक्स्ट है, बसंत पाटिल से दोस्ती होने के बाद लेखक के व्यवहार में कौन कौन से परिवर्तन हुए थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मोहनजोदड़ो के प्रसिद्ध पुराने बौद्ध स्तूप की विशेषताएं, ये भी इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों, कविता के प्रति लगाव बढ़ने के बाद लेखक को अकेलापन क्यों अच्छा लगने लगा था? मोहनजोदड़ो का अर्थ बताते हुए इसके बारे में जो धारणाएं हैं उनको व्यक्त कीजिए। मौत के खिलाफ मनुष्य नामक किताब एन ने औरतों की स्थिति के बारे में जो पढ़ा उसे लिखिए। क्या पढ़ा था उसने एन फ्रैंक ने, तो ये आपको बताना है औरतों के बारे में। इसके बाद दोस्तों, वह खुशहाली भी कैसी जो अपने को अपने में परायापन पैदा कर दे। यशोधर बाबू की इस सोच से कौन से कारण हैं, इस सोच के कौन से कारण हैं? डायरी के पन्ने पाठ के आधार पर एन की प्रकृति प्रेम का वर्णन कीजिए। इसके बाद दोस्तों, अधिकांश अभिभावकों की तरह यशोधर बाबू भी यही सोचते थे कि जिम्मेदारी सर पर पड़ेगी तब वह अपने काम अपने ही आप ठीक हो जाएंगे। तो इस कथन पर अपनी मौलिक सहमति या असहमति तर्क सहित दीजिए। मास्टर सौंदलेकर के मराठी भाषा पढ़ाने का वह कौन सा तरीका था जिससे लेखक के जीवन पर उनका सर्वाधिक प्रभाव पड़ा था? मोहनजोदड़ो के भौगोलिक प्राकृतिक वातावरण पर वातावरण पर टिप्पणी लिखिए। आनंद को खेती के कौन कौन से कार्य करने पर ही अध्ययन की अनुमति पिता द्वारा दी गई थी। तो इन सभी क्वेश्चनों को देख लीजिए एक बार और जल्दी से नोट जरूर करें दोस्तों। सभी क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं और दोस्तों आपके एग्जाम में भी आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों इनको तैयार ज़रूर करके जाएं। अगर आपको दोस्तों एक अच्छा दोस्तों स्कोर करना है हिंदी में, क्योंकि दोस्तों इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you.